फ्रेंड अगर आप लोग Xiaomi Mi A1 Mobile यूज़ करते होगे तो आप सभी को पता होगा कि उसके अंदर Stock Android वर्जन काम करता है इसके बज़े से उसके अंदर Default, Music Player, Default, File Manager इसमें से कोई भी Software अवेलेबल नहीं होता उसके लिए हमें Third Party application डालोड करनी पड़ते हैं एक इस वीडियो के अंदर एक ट्रिक बताऊंगा जिसके जरीए आप Xiaomi का Default File Manager यूज़ कर सकते हो नमस्का दोस्तों मेरा न मेरा उल और आप देखरें अपना हमारा चैनल तो ही शुरू करेंगे तो फ्रेंड उसके लिए आपको यहाँ पर सेटिंग में आ जाना है सेटिंग में आने के बाद आपको Storage पर क्लिक करना है Storage पर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर Explore पर आ जाना है उसके बाद आपका File Manager यहाँ पर Show होगा आप यहाँ से अपने Files को Delete, Copy, Paste, सब कुछ यहाँ से कर सकते लेकिन यह Access करने के लिए आपको बहुत ही अंदर आना पड़ेगा तो उसके लिए आपको क्या करना होगा? आपका Play Store उपन करना होगा उसके बाद यहाँ पर Shortcut Maker for Document UI Software डाउनलोड करना होगा इसका डाउनलोडिंग लिंक में वीडियो केंची डिस्क्रिशन में देद दूगा आप वहाँ से जाकर भी इसको डाउनलोड कर सकते उसके बाद हमें इसको ओपन करना होगा ओपन करने के बाद यहाँ पर कुछ चेंजस ने करना है चाहे तो आप यहाँ पर कलर चेंज कर सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पर डिफाल्टी रहें देता हूँ उसके बाद Create shortcut पर क्लिक करना होगा तो फ्रेंड उसके बाद आपको यहाँ पर दो option आ जाएंगे File Manager के उनमें से आपको एक को डिलिट मार देना है तो उनमें से आपको जो आपने software डाउनलोड किया था इसको हमें अनिस्ट्रल मारना होगा अनिस्ट्रल मारने से भी यह File Manager आपको यहाँ से नहीं हटेगा उसके जहाँ पर क्लिक कर देना उसके बाद यह आपका default File Manager हो गया आप इसके अंदर से जो copy paste चाहिए हो सारी चीज़ें इसके अंदर से कर सकते फ्रेंट्स अगर वीडियो अच्छे लेगी तो वीडियो क्लाइक करना शेयर करना कमेंट दूरू करना मैं इसी तरह से MA1 के मोबाल के उपर और वीडियो लातर होंगा लास्ता देखने के लिए बहुत बहुत धनेवा जय हिन वंदे मात्रम